तुलसीदास जी द्वारा रचित हनुमान चालीसा अगली चौपाई पर चलते हैं आपके समक्ष। संकट ते हनुमान छुड़ावे, मन क्रम वचन ध्यान जो लावे। संकट ते हनुमान छुड़ावे, मन क्रम वचन ध्यान जो लावे। आइए इससे जुड़ा हुआ गहरा भाव आपके समक्ष। संकट का तात्पर्य है असमर्थता। संकट का जो मूल भाव है वो असमर्थता है। जब आप कुछ कर ही नहीं पाए, कुछ ऐसा हो जिसमें आपका बस नहीं चल रहे, आप उसमें फंस गए, उसे संकट कहते हैं। कैसे? उसको जो मन क्रम वचन ध्यान इन्हें अपनाता है। मन अर्थात अस्थिर और संशयात्मक मन को जो जुटा लेता है। कैसे? क्रम माने निश्चित पद्धति के द्वारा। मैंने बार बार दोहराया ना कि ये प्राण का खेल है, ये प्राण का खेल है सारा। निश्चित पद्धति को क्रम कहते हैं, एक पूरा सिस्टम। अस्थिर एवं संशयात्मक मन को निश्चित पद्धति के साथ वचन, वचन अर्थात प्रतिज्ञा, संकल्प, वचन दिया है, आपका वचन था, प्रतिज्ञा, संकल्प। ध्यान कहते हैं अनुभूत स्तर। ध्यान माने अनुभूति, ध्यान माने अनुभूति, ये भाव लेना है हमें। अर्थात असमर्थता से जो हमें मुक्त करा दे। कैसे? जब हम अपने अस्थिर संशयात्मक मन को एक निश्चित पद्धति के द्वारा प्रतिज्ञा और संकल्प लेकर के अनुभूत स्तर पर प्रयोग करेंगे। जब हम अस्थिर एवं संशयात्मक मन को एक निश्चित पद्धति के द्वारा संकल्पित भाव से जब हम प्रयोग करेंगे तो ये बात आएगी मन क्रम वचन ध्यान जो लावे। मैं तीसरी बात दोहरा रहा हूं क्योंकि सारा प्राण का खेल है ये प्राण का क्षेत्र है पूरा।
असमर्थता से हनुमान कब छुड़ाते हैं? छुड़ाते हैं पर कब? संकट माने असमर्थता। जब हमारा अस्थिर एवं संशयात्मक मन निश्चित पद्धति के द्वारा संकल्पित होकर प्रतिज्ञा लेकर के हम एक प्रयोग पर उतरते हैं, अनुभूति, प्रयोग किसके लिए? चेतना में अनुभूति के लिए, तब संकट से हनुमान छुड़ाते हैं। अन्यथा नहीं, अन्यथा लिखने की आवश्यकता नहीं थी। मन क्रम वचन ध्यान जो लावे, ये लिखने का तात्पर्य क्या था? यही था कि एक निश्चित पद्धति को अपनाना पड़ेगा, अस्थिर और संशयात्मक मन को संभालना पड़ेगा, संकल्पित भाव से एक प्रयोग में उतरना पड़ेगा। इसलिए मैंने बार बार कहा ये प्राण का क्षेत्र है, प्राणाकर्षण का भी क्षेत्र कह सकते हो, पर प्राण का मूलतः है, मूल तो प्राण का क्षेत्र है। ये सारा प्राण का भाव है कि प्राण का भाव ही है जिसके लिए इतनी बड़ी बात उन्होंने कही कि मन, संशयात्मक मन, अस्थिर मन को क्रम एक निश्चित पद्धति के द्वारा, वचन संकल्पित भाव से, ध्यान प्रयोग में उतर जाए। चेतना के प्रयोग, ध्यान क्या है? ध्यान चेतना का प्रयोग है। प्रयोगशाला भले ही शरीर बनता है, पर प्रयोग तो चेतना का ध्यान ही है ना। तो जब इसमें उतरता है प्राण के लिए, तो हनुमान उस असमर्थता से, उस संकट से छुड़ा देते हैं। ये इसका गहरा भाव है। ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है।